देखिए एक सवाल है प्रीतम लाल थापा जी ने, देखिए प्रीतम लाल थापा जी का एक सवाल मैं ले रहा हूँ, संबलपुर से लिख रहे हैं, रेढ़ाखोल संबलपुर से, पुराने व्यूवर है, हर बार भेजते हैं सवाल, इनका बहुत बहुत धन्यवाद सवाल भेजने के लिए। इन्होंने लिखा कि कल मैंने हेजिंग नहीं किया था, यानी कि फ्राइडे की बात कर रही है, कल मैंने हेजिंग नहीं किया था, मेरा 3 लाख का लॉस हुआ है, रात भर मेरे को चिंता रहा। ठीक है, थर्सडे को 20 लॉट कॉल बाय किया था, पुट नहीं बाय किया था, यानी कि इन्होंने थर्सडे को कॉल बाय किया था, पुट को बाय नहीं किया था। क्या करें, अब 1 लाख ही बचा, यानी कि 3 लाख का लॉस हो चुका है, 4 लाख का कैपिटल था, 3 लाख साफ हो चुके हैं। कैसे रिकवरी होगा, कुछ आइडिया ये मांग रहे कि कैसे रिकवरी होगा, प्लीज़ कुछ आइडिया दीजिए। सीए प्रमोद ने कहा था 15,000 से 15,500 होगा, बट नहीं हुआ, 14,500 हुआ, बड़ा नुकसान उठाना पड़ा। गिव ओपन होगा, गैप अप ओपन होगा, बट नहीं हुआ। अच्छा, गैप अप ओपन होगा बट नहीं हुआ। निफ्टी का कॉल लिया था 15,200 का, बाय किया था 125 पे, एसएल दिया था 100 पे, बाय ओपन हुआ 74 पे, लास्ट पे 35 पे काटना पड़ा, 90 पॉइंट लॉस हुआ, तो नेट लॉस 2,70,000 का हो गया। अब देखिए, गलती मैंने पहले भी एक वीडियो बनाए हुए थे कि हम लोग हमेशा दो चेहरा तैयार रखते हैं, अपनी गलतियों का ठीकरा फोड़ने के लिए दो चेहरा हमेशा तैयार रखते हैं। एक वो जो सामने वाला कोई हमें कुछ बता रहा है तो हम पहली गलती उसी के ऊपर ठोप थोप देते हैं। तो देखिए, इन्होंने एक चेहरा तैयार रखा है सीए प्रमोद करके, किसी का पता नहीं ये कौन है सीए प्रमोद, मैं नहीं जानता और मैं किसी को गलत भी नहीं बोल रहा कि कुछ है, लेकिन चेहरा तैयार कर रखा है प्रीतम लाल जी ने। प्रीतम लाल जी, आपका लॉस आपकी गलती का वजह से, किसी दूसरे की गलती को नहीं दी। उन्होंने कह दिया होता कि 2 लाख हो जाएगा निफ्टी, तो क्या आप करते? सारे घर बेच के पैसा आप लगा देते क्या 2 लाख हो जाएगा निफ्टी? तो ऐसा तो नहीं ना, नहीं लगाते बिल्कुल। तो ठीक है, एक तो ये हो गया। दूसरा चेहरा हम रखते हैं कि अगर कोई आदमी नहीं मिलता है तो भगवान को दोष दे देते हैं कि भगवान की वजह से मेरा लॉस हो गया, तो ये चीज़ें अलग बात है। लेकिन अब बात करता हूँ कि मैंने हज़ार बार अपने वीडियो में, हज़ार बार अपने लाइव सेशन में, हज़ार बार अपनी क्लासेस में मैंने लोगों को बताया है कि कभी भी नेकेड प्ले नहीं करना है। अगर आप ऑप्शन प्ले कर रहे हैं, अगर आप ऑप्शन ट्रेड कर रहे हैं, तो कभी भी नेकेड नहीं ट्रेड करना है, वन साइडेड कभी प्ले नहीं करना। आप देखिए, आप तो इतना बड़ा लॉट ले रहे हैं, हैं? मैं तो गरीबों वाला ट्रेडर हूँ, मैं तो गरीबों वाला ट्रेडर हूँ, मैं तो एक लॉट दो लॉट भी लेता हूँ, उसमें भी हेज करके लेता हूँ, कॉल भी लेता हूँ, पुट भी लेता हूँ। सोच लीजिए मैं एक दो लॉट में भी हेज कर लेता हूँ, कॉल भी लेता हूँ, पुट भी लेता हूँ, तो कुछ तो वजह होगा सर। एक चीज़ सिंपल सा समझिए, कुछ तो वजह होगा कि मैं दोनों लेता हूँ, कॉल और पुट एक साथ, कुछ तो कारण होगा। जब मैं इतने कम लॉट में भी कॉल और पुट ले रहा हूँ, तो आप तो सर इतने बड़े लॉट में भी नेकेड प्ले कर रहे हैं, दैट मीन्स अपने पैर पे डायरेक्ट कुल्हाड़ी मार रहे हैं, आ बैल मुझे मार, इस वाली कहानी को आप चरितार्थ कर रहे हैं। मैंने हजार बार बोला है, हजार बार बोला है लोगों को कि भाई कभी भी ऑप्शन नेकेड प्ले नहीं करने का। अब मैं इस, इस, ये, इस चीज़ को मैं बोलने का कारण कि मेरे जो, मेरा जो अपना स्टूडेंट लोगों का एक ग्रुप है, उस ग्रुप में भी दो तीन चंट लोग ऐसे हैं जिनको कैश का पता नहीं, कितनों भी समझाओ कितनों भी सिखाओ कैश के बारे में, पहले कि कैश पे कमांड करो, कैश पे कमांड करो, कितना भी समझाओ वो ऐसा नहीं करते, वो डायरेक्ट ऑप्शन में जाते, वो चंट लोग होते हैं, वो जीवन भर वैसे ही रहेंगे, उसका कुछ नहीं हो सकता। मैं फ्रेंकली बोल रहा हूँ, ये वीडियो मेरे स्टूडेंट लोग भी देखेंगे और वो समझ जाएंगे कि इनके बारे में मैं बोल रहा हूँ। बेसिकली ना, कैश पे कमांड भले नहीं हुआ बच्चे को, लेकिन वो चाहता है कि वो ऑप्शन पे डायरेक्ट कमांड करे, नहीं होता है। Option that's like, option that like graduation. Graduation आप डायरेक्ट ग्रेजुएशन करते हैं, पहले वन क्लास पढ़ते हैं, टू क्लास पढ़ते हैं, three four five six seven eight nine ten, फिर मैट्रिक हो जाता है ना, मैट्रिक पास करते हैं, बोर्ड एग्जाम, बोर्ड एग्जाम पास हो नहीं रहा है आपसे, समझ रहे हैं, बोर्ड एग्जाम कैश पे कमांड हो नहीं रहा है, board exam that means cash. उसके बाद अगर आप कॉलेज इंटर करते हैं प्लस टू, तब फ्यूचर, और उसके बाद ग्रेजुएशन कर जाते हैं देन ऑप्शन, ठीक है। तो यहाँ तो कैश ही नहीं ब्रेक हो पा रहा है, बोर्ड का एग्जाम ही नहीं ब्रेक हो पा रहा है, आप डायरेक्ट ग्रेजुएशन करने की बात कर रहे हैं। मैं लोगों को यही कह रहा हूँ, पहले आप कैश पे कमांड कर लो, स्टॉक्स देखो कि आपके अकॉर्डिंग चल रहा है या आपके अकॉर्डिंग नहीं चल रहा है, आप जैसा चाह रहे हो स्टॉक वैसा मूव कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर नहीं कर रहा है इसका मतलब आपके एनालिसिस में कहीं गड़बड़ी है। अगर आप यहीं पर गड़बड़ कर दोगे तो आप ऑप्शन को कैसे पकड़ोगे, फिर आप ऑप्शन को कैसे पकड़ोगे? तो बच्चे से कैश पे तो हो नहीं रहा है और वो चले जाते हैं ऑप्शन पे करने। ठीक है, वो करे, कोई प्रॉब्लम नहीं, सीखना है और सीखने में कोई खराबी नहीं, लेकिन डायरेक्ट ग्रेजुएशन करने का लॉजिक ये मुझे समझ में नहीं आता है, है ना। अरे भाई स्टेप बाय स्टेप होता है ना। प्रीतम लाल जी, मैं आपके, अब मैं आपको सामने रख के मैं और लोगों को बताने की कोशिश कर रहा हूँ, इसको आप दिल पे मत लीजिएगा sir, please request, I request you, दिल पे मत लीजिएगा इसको। एक अच्छा चीज़ मुझे मिला ताकि मैं दूसरों को सब बता सकूं, फिर से रिमाइंड करा सकूं कि भाई ऑप्शन दैट लाइक ग्रेजुएशन है, आप पहले मैट्रिक तो क्रॉस करो, पहले मैट्रिक तो पास करो, बोर्ड तो एग्जाम निकालो, फिर ग्रेजुएशन करना ना, फिर कॉलेज में जाना, फिर कॉलेज के बाद ग्रेजुएशन करना। पहले तुम डायरेक्ट ग्रेजुएशन करना चाह रहे हो, ये नहीं हुआ। और दूसरी बात, नेकेड प्ले, नेकेड प्ले मतलब नंगी तलवार पे आप बैठ गए। नेकेड प्ले कभी भी ऑप्शन में नेकेड प्ले नहीं करना रहता है मालिक। अब ये दिक्कत क्या है कि अब आपको लॉस हो गया तब आप उसका रिकवर करना चाह रहे हैं, है ना, रिकवर करना चाह रहे हैं। देखिए मार्केट कल गिरा है फ्राइडे को 500 पॉइंट, ठीक है, सबको गिर, जिसको भी जो लॉस हुआ, कॉल वाले को लॉस हुआ होगा पक्का है, लेकिन जिन्होंने हेज किया होगा, जिन्होंने हेज के साथ प्ले किया होगा, वो कम से कम चैन की नींद सोए होंगे। मैं हमेशा कहता हूं कि आप, मैं चैन की बंसी इसलिए बजाता हूं सोते समय रात में, क्योंकि मुझे पता है मेरा पोर्टफोलियो सेफ है। क्यों सेफ है? क्योंकि मैंने उसका समझ रखे ना, उसको मैंने हेज कर रखा है, क्योंकि मार्केट मेरे पिताजी का नहीं है, ये तो मैं जानता हूं, और मार्केट मेरे पिताजी के पिताजी का भी नहीं है, अगेन देखिए, मेरी बातें कड़वी हो सकती है, मेरी बातें थोड़ी सी चुभेगी, लेकिन अगेन सुनिए, मार्केट मेरे पिताजी का नहीं है और सबसे बड़ी बात है कि मार्केट मेरे पिताजी के पिताजी का भी नहीं है, मार्केट किसी का भी नहीं है। वो रात में क्या करेगा, किधर का न्यूज़ का कैसा इम्पैक्ट करेगा, वो मुझे बिल्कुल नहीं पता है। तो भाई मुझे जब इसी मार्केट में ट्रेड करना है, मुझे इसी मार्केट से कमाना खाना है, तो मैं इस मार्केट से लड़ूंगा क्यों, मैं झगड़ूंगा क्यों, मैं वन साइड क्यों बैठूंगा, मैं क्यों ना उसको अपना सिक्योरिटी के साथ बांध लूँ, मैं क्यों ना उसका हेज कर लूँ, क्यों ना मैं उसका एक्चुअली ऑप्शन को बनाया गया था सिक्योरिटी के लिए ही, ताकि इन्वेस्टर का कम से कम लॉस हो, लेकिन लोगों ने यहाँ इसको प्ले करने लग गए Intraday TRADING में, ये, ये बिल्कुल गड़बड़ कर दिया उन्होंने, बर्बाद कर रखा। ठीक है, दस लाख का प्रॉफिट, पाँच लाख का प्रॉफिट, बीस लाख का प्रॉफिट दिखा दिखा के लोगों का जो है दिमाग खराब कर रखा है कुछ लोगों ने। ऐसा नहीं होता है मालिक मेरे, और आपका लॉस आपकी गलती का है। अगर स्टॉप लॉस लगाया था, अभी देखिए क्या लिखा आपने कि आपने सौ पे स्टॉप लॉस लगाया था, है ना, एसएल दिया था सौ पे, यहीं पे तो लिखा है सौ पे स्टॉप लॉस दिया था, ओपन हुआ सेवेंटी फोर पे, फिर पैंतीस पे आपने काटना पड़ा तो सेवेंटी फोर पे ही काट देते, फिर पैंतीस का वेट क्यों किया आपने, फिर पैंतीस का वेट क्यों किया, सेवेंटी फोर पे ही काट देते, नहीं काटा आपने, इस वजह से भी नहीं काटा कि अच्छा अभी चला जाएगा। सर ऐसा नहीं होता, अगर आपने रूल अपना बनाया तो उस रूल को फॉलो करिए। स्टॉप लॉस का मतलब होता है कि वो कट गया तो आपको बाहर आ जाना है, सीधी सीधी सी बात है। और नेकेड प्ले करने का मतलब है नेकेड, अब देखिए आप अपने बारे में ही सोचिए प्रीतम जी, मैं, मैं मेरी आपसे कोई दुश्मनी नहीं है, मैं आपसे बहुत छोटा भी हूँ, लेकिन जहाँ तक मैं समझ पा रहा हूँ, चार लाख का कैपिटल था, तीन लाख चले गए, एक लाख बचा, वो तीन लाख, वो तीन लाख माने कि टोटल सेवेंटी फाइव परसेंट तो गायब हो गए आपके कैपिटल का, ट्वेंटी, कैपिटल का सेवेंटी फाइव परसेंट, पचहत्तर परसेंट चला गया। अब वो सेवेंटी फाइव परसेंट क्या वो एक लाख से आएगा, जरा ये सोचना है आपको, नहीं आएगा। लेकिन मैं जानता हूँ, मैं जब ये बात बोल रहा हूँ तो आपको दुख हो रहा होगा कि ये, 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 ये मुझे कवर नहीं करने का तरीका बता के मुझे ज्ञान दे रहा है, है ना, जबकि मैं तो इससे बहुत बड़ा हूँ उम्र में, है ना, इससे एक्सपीरियंस भी बहुत ज़्यादा, फिर भी मुझे ज्ञान दे रहा है। नहीं सर, आपको कभी-कभी सुनना भी पड़ेगा छोटे लोगों का, है ना, तभी, क्योंकि हर बार छोटा गलती करे ऐसा कोई ज़रूरी नहीं, बड़े भी गलती करते तो उसको कौन समझाएगा, छोटा ही तो समझाएगा उसको फिर, क्योंकि छोटे को तो बड़ा समझाता है तो बड़े को कौन समझाएगा, फिर तो छोटे को आगे आना होगा ना। इसलिए मैं आगे आके आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि कभी भी हेज के बगैर ऑप्शन प्ले नहीं करना है, चाहे कितना ही गारंटी क्यों ना हो। अगेन चाहे किसी ने कुछ ना क्यों ना कुछ बोल के रखा हो, अगेन कभी भी ऑप्शन में naked play, one side play, एक तरफा प्ले नहीं करना है। और मैं अपने उन चंट लोगों को कहना चाहूँगा जो मेरे आ, कुछ हैं दो चार बंदे, है ना, जिनसे कैश नहीं संभल रहा है और वो कैश फ्यूचर में काम करना चाह रहा है, वो ऑप्शन में काम करना चाह रहा है कि भाई पहले मेरे तुम कैश पे कमांड करके मुझे दिखाओ, कैश पे कमांड करो, कैश पे कमांड कर लोगे मैं आपको सैल्यूट मारूंगा, फिर आप ऑप्शन में आओ ना, फिर आपको कौन रोका है ऑप्शन में आने को, कोई नहीं रोका है भाई, ये तो मार्केट का ही पार्ट है ना, करेंगे हम लोग भी करेंगे ऑप्शन, सब मिलके करेंगे ऑप्शन, कहीं कोई टेंशन नहीं है। पहले तुम कैश पे कमांड करो, कैश पे कमांड हो जाए देन फ्यूचर पे आओ। देखिए मेरा बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है, मैंने अपने जीवन में नीचे से स्टार्ट किया और नीचे से क्या, मैं एक लाइन बोलूँगा यकीन नहीं आएगा किसी को और आना भी नहीं चाहिए क्योंकि लगेगा हवा दे रहा है सर। माथे पे बोझ ढोने से लेके मैंने क्या क्या काम किए मैं किसी को बता नहीं सकता क्योंकि ये ये मेरी चीज़ें हैं पर्सनली। तो मैंने जीरो से स्टार्ट किया नीचे से, तो मुझे पता है कि स्टेप बाय स्टेप क्या होता है, ठीक है। तो पहले आप कैश पे कमांड करो, कैश के बाद जब वो कमांड हो जाए, लगे स्टॉक आपके हिसाब से चलना स्टार्ट कर दिया है, आप जैसे बोलते हो वैसे स्टॉक हो जाता है, जिधर चाहते हो स्टॉक उधर चला जाता है। हाँ, आप बोल देते हो लाइन लगा देते हो इस स्टॉक को यहाँ तक जाना चाहिए तो स्टॉक वहाँ तक चला जाता है, इस स्टॉक को यहाँ तक आना चाहिए स्टॉक वहाँ तक। अगर ऐसा आपके साथ होने लग गया देन आप समझिए अब आप एक बोर्ड एग्जाम पास कर चुके हैं। अब आपको आना है प्लस टू में, यानी कि अब फ्यूचर वाले पार्ट में आना है। तो फ्यूचर पे धीरे धीरे फिर आप अपना हाथ साफ करिए। फ्यूचर पे जब आप हाथ साफ करने लगेंगे और फ्यूचर के स्टॉक्स भी उसके अकॉर्डिंग हो जाएंगे, लेकिन उसका भी आइडिया आपको कहाँ से मिलेगा, बोर्ड एग्जाम से मिलेगा, यानी कैश वाले सेक्शन से मिलेगा। क्योंकि कैश की चीज़ें और फ्यूचर की चीज़ों में क्या होता है, सिर्फ प्राइस का डिफरेंस होता है और लॉट का डिफरेंस होता है ना, प्राइस का डिफरेंस होता है और लॉट साइज का डिफरेंस होता है। तो प्राइस वही है, स्टॉक वही है, लॉट साइज बदल जाते हैं तो आपका रिस्क भी बदलता है। तो जब रिस्क बदलता है तो आप जब आप कैश के हिसाब से ट्रेड कर पा रहे हो, वही फॉर्मूला आपको यहाँ फ्यूचर में लगाना है, बस यहाँ आपका रिस्क थोड़ा बढ़ जाता है क्योंकि आपके लॉट साइज बढ़ जाते हैं। तो रिस्क को हमेशा कंट्रोल करके चलना है कि आपको कितना रिस्क लेना है। अगर वो रिस्क ओवर हो रहा है तो आपको उस पोजीशन को हमेशा स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ फॉलो करके फिर चलना है। अगर वो फ्यूचर के स्टॉक भी फिर आपके हिसाब से चलने लग गए और काम करने लगे कि नहीं जैसा कैश में होता था बिल्कुल वैसे ही अब फ्यूचर में भी मैं कर पा रहा हूँ, दैट मीन्स आपने प्लस टू भी पास कर लिया। देन अब आपको ग्रेजुएशन में आना है, देन अब आपको ऑप्शन में हाथ साफ करना है। तो ये स्टेप बाय स्टेप होते हैं सर, लेकिन लोगों को यहाँ उल्टा ग्रेजुएशन से स्टार्ट करने का इस मार्केट में आदत हो गई है, पता नहीं डायरेक्ट ग्रेजुएशन से यानी कि डायरेक्ट ऑप्शन से, और फिर वो ऑप्शन करते करते मैंने हमेशा फ्यूचर और ऑप्शन के बारे में दो लाइन बोला है, जीवन भर बोलूंगा। अगर फ्यूचर करेंगे तो आपका फ्यूचर बर्बाद हो जाएगा और ऑप्शन करेंगे तो फिर फ्यूचर में आपके पास कभी कोई ऑप्शन करने का कुछ बचेगा नहीं, हमेशा याद रखिए इस बात को। तो परमो प्रीतम लाल जी, आप बहुत सीनियर पर्सन हैं, आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, मैं अपने सारे भाइयों से कहूंगा और अपने अपने लोगों के उन चंट लोगों से कहूंगा, अपने ग्रुप के उस चंट लोगों से हाथ जोड़ के निवेदन करूंगा, भाई कम से कम पहले कैश पे कमांड कर लो, ऑप्शन कहीं नहीं भागा जा रहा है, फ्यूचर कहीं नहीं भागा जा रहा है, मार्केट यहीं रहेगा, पहले कैश पे तो कमांड कर लो। कैश पे अगर कमांड हो जाएगा ना, देन फिर आप आराम से फ्यूचर करोगे, फ्यूचर में भी रिलैक्स करोगे, आराम से ऑप्शन करोगे, बहुत सारा फिर आपके पास ऑप्शन भी आ जाएगा। अभी तो एज है, मैं अपने उन चंट लोगों के बारे में कह रहा हूँ, अभी तो एज है आपके पास, अभी तो सीखने का एज है, लर्निंग का एज है, लर्निंग करिए। प्रॉफिट किसी का देख के मत भागिए इधर उधर दाएं बाएं ये वो दी मत करिए सर, मालिक मेरे मत करिए, है ना। और बाकी प्रीतम जी, अब बात करते हैं आपको कि कभी भी जीवन में ये आपने तो इतने सालों से ट्रेड किया है, क्योंकि मुझे जहाँ तक आइडिया है इस चीज़ को कि आप बहुत पुराने हैं, लेकिन कभी भी नेकेड प्ले करना है ये आपने कभी कैसे आपके दिमाग में नहीं आया, आपने नेकेड कैसे प्ले किया, ये आपका बहादुरी है। दूसरी बात कि अगर आप ओवरनाइट पोजीशन लेके जाते हो सर, मैं अपने व्यूवर से कहूँगा कि मुझे फीडबैक जरूर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में कि मेरी एक भी बात अगर गलत है तो मुझे गाली लिख दीजिए, मुझे कोई कोई मैं एक्सेप्ट कर लूँगा, स्वीकार कर लूँगा। अगर मैं गलत बोल रहा हूँ तो मुझे गाली लिख के कमेंट में छोड़ दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। माँ बहन कर दीजिए, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि अगर मैं गलत हूँ तो। लेकिन अगर मैं सही हूँ तो अपना फीडबैक और पॉजिटिव फीडबैक प्रीतम जी को भी और मेरे उन चंट लोगों को भी और साथ ही मुझे ज़रूर अपना फीडबैक दीजिएगा। तो अगर आप ओवरनाइट पोजीशन लेके जा रहे हैं, अगर आप ओवरनाइट पोजीशन लेके जा रहे हैं तो कभी भी नेकेड लेके नहीं जाना है। अगर आप डिलीवरी घर लेके जा रहे हैं ऑप्शन, तो कभी भी नेकेड घर लेके नहीं जाना है, वन तरफा एक साइड वाला कभी लेके नहीं जाना है। आपको हमेशा डबल प्ले करना है कॉल एंड पुट, क्योंकि रात में क्या होगा, किधर बम विस्फोट हो जाएगा, किधर क्या हो जाएगा मार्केट, सर कौन देखा है? जब कोई नहीं देखा है सर, तो हम ऐसी गलती क्यों करेंगे मालिक, ऐसी गलती क्यों करेंगे आप बताइए? नहीं कर सकते ना। जब इसी मार्केट से मुझे कमाना है, इसी मार्केट से खाना है और कोई पैसा भी हमें नहीं देगा, तो फिर हम वो गलती करेंगे क्यों? तो हम क्यों नहीं, बीस लॉट होता, आपने कितना लिया, बीस लॉट लिया ना, ठीक है, मैं दस कॉल ले लेता, दस फुट ले लेता, सिंपल, तो यही तो करना था आपको। लेकिन नहीं, आपने सोचा कि पूरा का पूरा ले लेंगे, ऐसा नहीं होता सर। और किसी ने बोला था आपको पंद्रह हज़ार से पाँच सौ हो जाएगा, किसी फलाने ने कहा था पंद्रह हज़ार से पाँच सौ पचास, पंद्रह हज़ार पाँच सौ हो जाएगा। सर किसी का नाम मत लीजिए, क्यों किसी के ऊपर गलती फेंकना है? अपनी गलती एक्सेप्ट करिए, अपनी गलती स्वीकारिए कि हाँ गलती आपसे हुई। वो कह देता कि दो बीस हज़ार हो जाएगा रातों रात, आप मान लेते क्या? नहीं मानते ना, तो फिर ऐसा क्यों किया आपने? नहीं करना है, किसी के कहने पे नेकेड प्ले नहीं करना है मालिक। किसी, मैं तो स्टॉक के बारे में एक ही बात बोलता हूँ कि मेरा बाप भी मुझे बोलेगा, ध्यान से सुनिए, मेरा बाप भी बोलेगा बेटा तुम ये स्टॉक ले लो, मैं नहीं लूँगा तब तक जब तक कि वो मेरे क्राइटेरिया पे फिट ना बैठे। एकदम स्टॉक के बारे में सीधी सीधी फॉर्मूला है। मेरा बाप भी मुझे बोलेगा बेटा तुम ये स्टॉक ले लो, मैं नहीं लूँगा तब तक जब तक कि वो मेरी क्राइटेरिया पे फिट ना बैठे। मेरी क्राइटेरिया पे फिट बैठेगा मैं उठा लूँगा स्टॉक, माल ले लूँगा, नहीं बैठेगा कोई बोलेगा कोई मतलब लेना नहीं, कोई मतलब। मैं तो अपने वीडियो भी इतने इतने स्टॉक देता रहता हूँ और मैं सबको बोलता हूँ भाई मेरे बोलने पे नहीं लेना है आपको, आप अपना देख लीजिए, आपको शूट कर रहा है या नहीं कर रहा है, आपको समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है छोड़ दीजिए ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कौन सा मार पैसे लेके ये करना है, है ना। आपको शूट करे आप माल लीजिए, नहीं शूट करे माल छोड़ दीजिए, सिंपल से, क्योंकि मार्केट किसी के पिताजी का नहीं है, सिंपल सी बात है, ना मेरे ना आपके ना किसी का, इसलिए वो कब किधर मूव करेगा नहीं पता। बाकी प्रीतम लाल जी अब बात है रिकवर करने का, तो मैं अगेन कहूँगा कि अगर ऑप्शन का भूत नहीं उतरा है आपके दिमाग से, ठीक है, तो अब शायद कुछ कुछ उतरा होगा, अगर नहीं उतरा तो फिर भी अभी आप थोड़ा सा मार्केट से बाहर बैठिए, क्योंकि जो 1 लाख बचा है ना सर, अगर ये रिकवरी का भूत आपके दिमाग में रहेगा, मैं अगेन बता दूं, अगर ये रिकवरी का भूत आपके दिमाग में रहेगा तो आपका वो 1 लाख भी चले जाने वाला है। अगर वो रिकवरी का भूत आपके दिमाग में, क्योंकि आपने लिखा है कि कैसे रिकवरी होगा, कुछ आइडिया दीजिए, अगर ये रिकवरी का भूत आपके दिमाग में है, आप उसको लेके बैठे तो वो 1 लाख जो बचा वो भी चला जाएगा। तो अभी थोड़ा देर मार्केट से स्थिर होकर बाहर होके बैठिए और एनालाइज करिए कि कहाँ पे मिस्टेक हुआ। आपको एक ही मिस्टेक नज़र आएगा कि आपने हेजिंग नहीं किया था। अब मंडे को देखेंगे डाउ जोन्स भी 500 पॉइंट क्रैश है, पता है आपको नीचे में। तो अब ये, और मुझे ये भी पता है कि आप रात भर बैठ के डाउ जोन्स देखते हैं, मुझे ये पता है सर, इससे आप इनकार नहीं कर सकते। मुझे ये भी पता है कि आप रात भर बैठ के डाउ जोन्स देखते हैं, ठीक है, क्योंकि जिनको इस तरह के हिसाब होता है ना वो रात भर सोते भी नहीं है ना, ये, ये तो प्रॉब्लम होती है। तो ये चीज़ें हैं, आपको ये समझना है कि कभी भी नेकेड प्ले नहीं करना है मालिक, और हमेशा हेजिंग के थ्रू ट्रेड करना है। बाकी रिकवरी वाली बात तो मंडे से फिर आप नया स्टार्ट करिए, थोड़ा सा स्थिर हो जाइए, एक दो दिन रेस्ट ले लीजिए और धीरे धीरे फिर स्टेप बाय स्टेप काम करिए। और नेकेड प्ले मत करिए, लॉट साइज कम रखिए, ओवरनाइट पोजीशन जब भी लेके घर जाते हैं आप हमेशा दोनों साइड लेके जाइए, कॉल भी और पुट भी, अदरवाइज मत लेके जाइए, वन साइड कभी नहीं, किसी के कहने पे नहीं। मेरा यही है कहना आपसे, कभी भी नेकेड प्ले नहीं करना। सारे लोगों को कहना चाहूँगा भाई स्टेप बाय स्टेप आओ, डायरेक्ट ग्रेजुएशन करने की कोशिश मत करो, डायरेक्ट ऑप्शन करने की कोशिश मत करो, और पहले कैश पे कमांड कर लो, कैश चलने लगे फ्यूचर करो, फ्यूचर के बाद ऑप्शन में आओ, कहीं कोई, कोई नहीं रोकेगा, कोई नहीं रोकेगा, आराम से करो ना, क्या टेंशन है। तो फीडबैक जरूर दीजिएगा व्यूअर लोग, मेरे सारे व्यूअर लोग, क्या मैं गलत बता रहा हूँ, क्या मैं गलत सलाह दे रहा हूँ, और अगर गलत दिया है तो मुझे गाली लिख दीजिए, आपका गाली का भी मैं स्वागत करूंगा। तो चलिए इसको अभी यहीं पे क्लोज करते हैं और बढ़ेंगे अगला सवाल की तरफ।